सीरियल yeh rishta kyakehlata hai में अब रूही अभीरा से उस भजन के बारे में पूछेगी, आखिर तुमने ये भजन सुना कहाँ है और तुम्हें ये भजन कैसे पता है। ऐसे में अभीरा कहेगी, मैंने एक बार बोल दिया, मैं सौ बार एक ही बात को नहीं बोलूँगी। और ये कहकर वो वहाँ से चली जाएगी। लेकिन अब रूही अभीरा को लेकर एक बड़ा स्टेटमेंट देती नजर आएगी कि इस लड़की को सबक तो मैं ही सिखाने वाली हूँ। जी हाँ, ये कहकर अब किचन से बाहर रूही निकलने वाली है और किचन से जब वो बाहर निकलेगी तब देखेगी यहाँ पर रूही की किस तरीके से अरमान अभीरा की मदद कर रहा है बाल गोपाल के लिए झूला यहाँ सजाने के लिए। और इसी दौरान ये दोनों यहाँ पे रोमांटिक होते नजर आएंगे, जहाँ पर अरमान अपने होने वाले बच्चे और उसके नामकरण की तैयारियों के भी बारे में बात करेगा कि हम ऐसी ही तैयारियां करेंगे, जिससे अभीरा हैरान होगी कि ये क्या कह रहे हो बच्चे और ये सब। तो वो कहेगा कि हमारी शादी होने वाली, हमें इसके बारे में प्लान तो करना होगा। इसी बीच अब यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखकर जेलस होती हुई रूही नजर आएंगी और अब रूही के सामने ही यहाँ पर अरमान अभीरा को किस करते नजर आएगा। अभीरा को अब आप देखेंगे ब्लश करते हुए वो शर्म से लाल हो जाएंगी, तो वहीं गुस्से से यहाँ पर रूही लाल हो जाने वाली है। अब आगे क्या होने वाला है वो सब देखना शो के अपकमिंग एपिसोड में बेहद खास होने वाला है।